हेलो फ्रेंड्स, Madhu's Kitchen में आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ सिंपल तरीके से बना हुआ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी kadhi recipe शेयर कर रही हूँ। साथ में मुंह में घुल जाने वाले स्वादिष्ट पकौड़े भी बनाएंगे। इसे बनाने के लिए मैंने एक कप बेसन लिया है। इसमें मैं एक कप दही डाल रही हूँ। अगर खट्टा दही हो तो कढ़ी का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। दही की जगह पर आप छाछ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके एक बैटर तैयार करेंगे। थोड़ा-थोड़ा इसलिए डालना है कि इसमें कोई लम्स ना पड़े। हर जगह कढ़ी अलग-अलग तरीके से बनाया जाता है, लेकिन ये मेरा सिंपल तरीके से बना हुआ कढ़ी भी बहुत टेस्टी लगता है। तो मैंने इसमें चार गिलास पानी डाल करके ये बैटर तैयार कर लिया है। अब मैं तड़के की तैयारी कर रही हूँ। तो मैंने लिया है राई, सौंफ, जीरा, मेथी दाना, तीन चार मैंने सूखा लाल मिर्च लिया है, एक पिंच हींग लेंगे, एक मीडियम साइज का कटा हुआ मैंने प्याज लिया है और करी पत्ता लिया है। चलिए अब कढ़ी के पकौड़े के लिए तैयारी करते हैं। तो आधा कप बेसन में हल्दी पाउडर और जीरा डालेंगे। थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके एक गाढ़ा बैटर तैयार करेंगे और इसे अच्छी तरह से फेंटेंगे, तभी हम पकौड़े हमारे सॉफ्ट और फुले-फुले बनेंगे। तो अगर आप हाथ से फेंटें तो रिजल्ट अच्छा आएगा। थोड़ा सा मेहनत करना पड़ता है। अगर आप हाथ से नहीं फेंटना चाहते हैं तो इसमें चुटकी सा सोडा डाल दें, बेकिंग सोडा। इससे ना ये पकौड़े फुले-फुले बनेंगे। तो मैंने तेल में तड़का ये डाल दिया है। करी पत्ता भी डाल देंगे। जब इसमें से सोंधी सोंधी खुशबू आने लगे, कटा हुआ प्याज डालेंगे। प्याज को भी कलर चेंज होने तक भूनना है। इसमें बेसन का बैटर डालेंगे। भगोने में थोड़ा सा बैटर लगा हुआ है तो इसमें थोड़ा सा पानी मैं डाल करके इसे डाल दे रही हूँ। और इस समय ये ध्यान देना है कि कढ़ी को उबाल आने तक लगातार चलाना है। अगर लगातार नहीं चलाएंगे तो इसमें दही पड़ा है, ये फट सकता है। मैंने हल्दी और नमक भी डाल दिया है। आप देख सकते हैं कढ़ी हमारा गाढ़ा हो चुका है। गैस का फ्लेम थोड़ा सा लो कर देंगे और इसे दस पंद्रह मिनट तक पकाएंगे। जब तक हमारा इधर कढ़ी पक रहा है तब तक मैंने दूसरी तरफ कढ़ाई में थोड़ा सा तेल डाल करके इसके पकौड़े तल लिए हैं। पकौड़े को इसमें डाल देंगे और पकौड़े डालने के बाद ना इसे चार पाँच मिनट तक और पकाएंगे। तो कढ़ी के साथ चावल खाने में बहुत टेस्टी लगता है। तो जब तक हमारा ये कढ़ी पक रहा है तब तक मैंने दो कटोरी चावल भी कुकर में रख दिया है। तो हमारा कढ़ी और चावल दोनों एक साथ बन करके तैयार हो गया है। बहुत ही टेस्टी ये कढ़ी बना है और जो इसके पकौड़े बने हैं ना, बहुत ही सॉफ्ट बने हैं, मुंह में बहुत अच्छे से घुल जाते हैं, बहुत टेस्टी बना है। तो आप इस सिंपल तरीके से बना हुआ kadhi recipe को अपने घर में ज़रूर बनाइएगा। नई रेसिपी के साथ हम आपसे Madhu's kitchen में बहुत जल्द मिलते हैं। तब तक के लिए बाय बाय।